Hello everyone, welcome to my YouTube channel spice and life. आज हम हम बनाने वाले हैं आंवले का अचार। हम आंवले के साथ साथ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का अचार मिक्स करके बनाएँगे। यह बहुत ही लाजवाब बनता है। आप भी इसको घर पर ज़रूर ट्राई करें। हम आंवले को स्टीम कर लेंगे। ये देखिए मैंने आंवले को स्टीम किया है और इसके बाद हम अदरक को स्लाइसेस कर लेंगे, बारीक बारीक लंबा लंबा काट लेंगे। सारी अदरक को ऐसे लंबा लंबा काट लेंगे। अदरक मैंने यहाँ पे लगभग डेढ़ सौ ग्राम के करीब ली है। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर आराम बारीक बारीक काट लिया है। इसके बाद हमने हरी मिर्च को भी ऐसे ही बारीक और लंबा काट लिया है। आंवले हमारे जो हमने स्टीम किए थे उसको हमने इस तरह से अलग कर लेना है। स्टीम करने के बाद आंवला इजीली अपने आप ही कट जाता है। इसको ये काटने के लिए चाकू की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये ऐसे ही देखिए कितने अच्छे से अलग हो रहा है। इसके बाद हम आंवला, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को एक कपड़े पर रखकर एक घंटे के लिए, आधे से एक घंटे के लिए पंखे की हवा में सुखा लेंगे, जिससे इसका पानी पूरी तरह से सूख जाए और अचार लॉन्ग टाइम के लिए चले। याद रहे कि इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। पानी रहेगा तो अचार ख़राब होने का ख़तरा बना रहता है, नहीं तो ये आराम से दो तीन महीने आराम से निकल जाता है। ये देखिए मैंने इसको इस सूखने के लिए रख दिया है। इसके बाद हम अचार बनाने के लिए तैयारी कर लेते हैं। मसाले तैयार कर लेंगे हम। एक फ्राई पैन लिया है, हल्की आंच पर मैंने रखा है। इसमें हमें डाला है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, आधा चम्मच मैं लूँगी मेथी दाना। इसके बाद आधा चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है। उसके बाद मैं एक चम्मच ही राई लूँगी और एक चम्मच ही मैं साबुत धनिया लूँगी। इन सबको मिक्स करके हल्की गैस पर अच्छे से रोस्ट कर लेना है। ये इसको हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए, हल्की गैस पर भूनना है, हमने इसको ज़्यादा लाल नहीं करना है। हल्का सा जब इसकी चटकने की आवाज़ आने लगे तो ये हमारा मसाला तैयार हो जाएगा। उसके बाद हमें इसको बारीक पीसना है, थोड़ा ठंडा करके। ये देखिए, अब ये मेरा होना शुरू हो गया है मसाला। ये हमारा ही तैयार है। इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और इसी में ही हम एक कटोरी सरसों का तेल लेंगे।
इसी पैन में हमने एक कटोरी सरसों के तेल को गरम कर लिया है। मसाले को हमने ठंडा होने के लिए रख दिया है। ये देखिए, तेल हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इसको हल्के से बबल्स आने तक गरम करना है। ये देखिए, इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तेल को ज़्यादा गर्म ना करें। ये देखिए, अब इस तेल को हमने हल्का ठंडा करके एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देनी है। ध्यान रहे, जब हम ये मसाले डालें तो तेल ज़्यादा गर्म ना हो, नहीं तो हल्दी जल जाएगी। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम जो मसाले भुने थे उसको दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं। देखिए, इसको हल्का दरदरा पीसना है, ज़्यादा बारीक ना करें। ये देखिए, अब इसके बाद हमने सारी सब्जियों को Amla, अदरक, hari mirch को बाउल में लेकर ये मसाला ऐड कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लें। इन सबको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। ये हमने अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ही हम तेल जो हमने गरम किया था वो इसमें हम डाल देंगे और साथ ही हमने इसमें नमक भी इसी समय ऐड कर देना है। मैंने दो चम्मच नमक ऐड किया है, आप चाहें तो अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें ही हम नमक ऐड कर देंगे। देखिए, ये अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल achar है, इसमें ना इतनी मेहनत नहीं है और खाने में भी उतना ही स्वाद लगता है ये। ये देखिए, ये हमारा achar बनकर तैयार है। इसको हम एक जार में भरकर दो तीन महीने तक आराम से खा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड।